नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल में दोस्तों इस वीडियो के अंदर अब भी हम लोगों के भारत की प्रमुख न दिया इससे रिलेटेड फोटी कुस्चन देखने वाले हैं जो कि आपके आनावल एक चामस के लिए काफी इंपोर्टेंट है तो आप इन एक कमेंड बक्स में लगा सकते हैं ठीक है तो देखे यहाँ पर हमारा पहला कुस्चन है निमने लेखित में से कौन सी भारती यो नदी पस्चिम की और बहती है तथा और अपसागर में गिरती है तो देखे इसका करेक्ट आंसर ओप्शन यह हो जाएगा नर्मादा नदी जो ह यह पस्चिम की और बहती है तथा और अपसागर में गिरती है ठीक है इसके अलावा नर्मादा नदी का जो उद्गम हुआ है तो यह अमर कंटक सीखर से हुआ है ठीक है आपको याद रखना है कुश्चन नमबर टू है गंगा नदी की सहायक नदियों का पस्चिम से पूर सही अनुकरम ठीक है तो अपसनी करेक्ट हो जाएगा पस्चिम में सबसे पहले यमुना नदी है उसके बाद घागरा सोन गंडक तब जो है कोसी नदी है ठीक है आपको याद रखना है पस्चिम में सबसे पहले यमुना नदी है उसके बाद घागरा सोन गंडक उसके बाद जो है कोसी नदी है ठीक है कुश्चन नंबर 3 है भारत में डिल्टा बनाने वाली नदी है कौन सी है तो देखे भारत में डिल्टा बनाने वाली जो नदी है वो है काबेरी गंगा और माहा नदी ठीक है काबेरी गंगा और माहा नदी जो है ये भारत में डिल्टा बनाने वाल नदिया है ठीक है C करेक्ट जाया है का कुश्च नमबर 4 है सुन्दर बन डिल्टा का निर्माड करने वाली नदिया कौन सी है तो देखे सुन्दर बन डिल्टा का निर्माड करने वाली जो नदिया है तो यह है गंगा और ब्रहम पूत्र ठीक है गंगा और ब्रहम पूत्र ज होती है तो देखें इसका correct answer option B हो जाएगा नर्मदा और सुन जो दो नदी है तो यह अमर contact से उद्गमित होती है ठीक है option B correct जाएगा question number 6 है और नाचल परदेश में परवेश करने पर ब्रहम पूत्र नदी को किस नाम से संबोधित किया जाता है तो देखें और नाचल परदेश में परवेश करने है पर ब्रहम पूत्र नदी को जो है यह दिहां के नाम से जाना जाता है ठीक है option B correct जायएका question number 7 है मानस निमने लिक्षित मैंजे किस नादी की उप नदी है तो देखें मानस जो है यह ब्रहम पूत्र नदी की उप नदी है कुश्चÓ नमबर आठ है जयविक मरवस्थल कहा जाता है तो धेखे जयविक मरवस्थल यह बोला जाता है दामोदर नदी को ठिके इसके अलावा दामोदर नदी जो है यह पस्सी मंगाल तिधा जार्खण में बहने वाले एक नदी है इस नदी की लंबाई कितनी है तो 592 कीलो मेटर है ठिके और इस नदी का उदगम जो होता है तो यह छोटा छोटा नागपुर प मिलती है तो देखे इसका correct answer option B हो जाये का बेरी न दी जो है ये और अब सागर में नहीं मिलती है ठीक है option B correct हो जाये कुश्चन नमबर 11 है निमने लेखित में से कौन सी नदी प्राइद इप्या पठार उपांत से नहीं निकली है निमने लेखित में से कौन सी नदी प्राइद इप्या पठार उपांत से नहीं निकली है तो कौन सी नदी है तो यह है यह मुना नदी ठीक है ओप्शन यह करेक् चांसर ऑप्षन B हो जाएगा तापती नदी जो है यह रिफ्ट घाटे से उकर बैती है ठीके ऑप्षन B करेक्ट हो जाएगा कुश्चे नंबर 13 है भारत का सबसे बड़ा जुआरनाद मुख है किस नदी के मुहाने परिष्टीत है तो भारत का सबसे बड़ा जो के मुहाने परिष्टीत है और अप्षन E करेक्ट हो जाएगा का कुश्चे नंबर 14 है के दामदर नादी को बंगाल का सूक कहा जाता है क्योंकि तो देखे दा मुदर नल्दी को इसलिए बंगाल का सूक बोला जाता है क्योंकि इसमें परायत तबाही मचाने वाली बाढ़ में ৥ीक है माझूली संसार का सबसे बड़ा नदीथ कि किस राज्जे में है तो यह औसम राज्ज कुशिच्च नंबर 16 मध्ध भारत से निकल कर यमूना गंग में मिलने वाली नदी कौन सी है तो बेतवा नदी है option D करेक्ट हो जाएगा question number 17 है निमनलेखित मैंसे वो नदी कौन सी है जिसके बारे में आंधर परदेश करनाटक और महराष्ट के बीच बीबात चल रहा है कौन सी नदी है तो देखी यह है कृष्णा नदी ठीक है कृष्णा नदी के बारे में आंधर परदेश करनाटक और महराष्ट के बीच बीबात चल रहा है ठीक है तो option D करेक्ट हो जाएगा कुष्णा नबर 18 है हिमाले काटकर यह बहा कर आने वाली नदी यह कौन सी है तो देखी हिमाले काटकर यह बहा कर आने वाली जो नदी आ है तो यह है ब्रहेंपूत्र सतलज और सिंदू ठीक है option D करेक्ट हो जाएगा तो देखी यह माही नदी ठीक है माही नदी जो है ये माध्य पर्दे से निकलती है और खंबात की खाणे में गिरती है ठीक है question number 20 है निमनलिखित नदियों में से किस नदी का उदगम नेपाल में है और वह गंगा नदी में आकर मिलती है तो कौन सी नदी है तो ये है कोसी नदी ठीक है कोसी नदी का उदगम नेपाल में है और कोसी नदी जो है गंगा नदी में आकर मिलती है ठीक है option ये करेक्ट जायेगा इसके अलावा बिहार का सुक किस नदी को बोला जाता है तो कोसी नदी को जो है ये बिहार का सुक बोला ज होती है तो तर की उर जो है सोन नदी परवाहित होती है ठीक है और सी करेक्ट हो जाए का कुश्च nemर 20 टु है ग april क्र्णा में 20ुओर इसे दुक्र च्णा जह मिलने वाली नदी कौन सी है तो गे जाए सनल नदी ठीक हैं टूराइए तो देखिये है नर्मदा नदी ठीके नर्मादा नदी जो है पास्चिम कियो और बाती है तता और अब सागर में गिडती है ठीक है ने मिलेखित में से वह नदी कौन सी ए जो एक एक बिभरान से घाटी यानि रिफ्ट बैले से होकर बैती है तो कौन सी नदी है तो देखिए है नर्मदा नदी ठीक है नर्मदा नदी जो है एक बिभरान से घाटी यानि रिफ्ट बैले से होकर बैती है बी करेक्ट हो जायाएका कुश्चन नमबर 25 है निमनलेखित मैं से पुड़ा परवत स्रिंखला के मद्धे से होकर गुजरती है, तो कौन सी नदी है, तो यह है नर्मदा नदी, ठीक है, option A करेक्ट हो जायाएका, question number 26 है, कावेरी नदी का उदगम सुरोत है, तो देखे, कावेरी नदी का उदगम सुरोत है, तो यह है ब्रहमगीरी पहाडी है, ठीक है, option A करेक्ट हो जायाएका, question number 27 है, भारत में कौन सी नदी को, खूला नाला कहा जाता है, तो खूला नाला यह मुना नदी को बूला जाता है, ठीक है, option B करेक्ट हो जायाएका, question number 28 है, निमनलेखित में से किस नदी के मुहाने पर डिल्टा नहीं बनता है, तो देखे इसका correct answer option D हो जाएगा तापी नदी के मुहाने पर डिल्टा नहीं बनता है ठीक है question number 29 है निमने लेखित नदियों में से कौन अपने मार्ग में परिवर्तन करने के लिए कुख्यात है तो देखिए इसका correct answer option B हो जाएगा को सी नदी जो है यह अपने मार्ग में परिवर्तन करने के लिए कुख्यात है ठीक है question number 30 है निमने लेखित नदियों में से कौन सी नदी भारत से निकल कर पाकिस्तान में जाती है तो भारत से निकल कर पाकिस्तान में कौन सी नदी जाती है स्वतलोज नदी जाती है ठीक है, option एक करेक्ट हो जायाएका, question number 31 है, निमनलेखित में से भारत में तलचट को परवाहित करना वाली प्रमुख नदी कौन सी है, तो तलचट को परवाहित करना वाली जो प्रमुख नदी है, तो यह है गंगा नदी, ठीक है, option एक करेक्ट हो जायाएका, question number 33 है, प्रिनदी का उद्गम बिंदू ना सीख है आपको याद रखना है ओप्शन ये करेक्ट हो जाएका कुश्च नमबर 32 है नर्मदा जल बिबाद न्याधिकरण का कीन राजों के बीचे जल के बटवारे को सुलजाने के लिए गठन किया गया था तो देखिए नर्मदा जल बि करेक्ट हो जाएका कुश्च नमबर 34 है निम्न नदियों में से किसका सरवाधिक बड़ा जल गरहन छित्र है तो सरवाधिक बड़ा जल गरहन छित्र किस नदी का है तो ये है गुदावरी नदी का ठीक है ओप्शन C करेक्ट हो जाएका कुश्च नमबर 35 है गुदावरी न निमने लेखित में से कौन सी नदी कश्च के राण में समाहित होती है तो देखे इसके correct answer option B होजाएगा लूनी नदी जो है ये कश्च के राण में समाहित होती है Question number 37 है भारत के दचली प्राइदीप में कौन सी नदी देश के दूसरे सबसे बड़े नदी छेतर का निर्मार करती है तो कौन सी नदी है तो ये है गोदावरी नदी ठीक है option Y करेक्टर जाये का Question number 38 है भारत के किस नधी को ब्रीदि गंगा कहा जाता है तो ब्रीदगंगा जो है ये गुदावरी नधी को बोला जाता है Option B करेक्ठ जायाए का Question No.49 है Siya Chin Glacier के पिखलने से बना पानि किस नधी का मुख्य सुरूत है तो Siya Chin Glacier के पिखलने से जो पानि बनता है तीबबत में मानसरवर जील के पास है किस नदी का उदगम सरोत इस्तित है तो इसका correct answer option D हो जाएगा इन में सभी यानि सिंधू, सतलज, ब्रहंपुत्र, तीनो नदी का उदगम सरोत इस्तित है तीबबत में मानसरवर जील के पास ठीक है option D correct हो जाएगा उपर युक्त सभी तो दोस्तो ये थे भारत की प्रमुख न दिया इसे related 40 questions दोस्तो आप इन total 40 questions में कितने questions सही कर पाएं comment marks में अपना score जरूर बाता है वीडियो पसंद आ रहेगा तो वीडियो को लाइक करना चैनल पना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर सहन करते हैं ठीक है मिलते है अगले वीडियो में thanks for watching